बहुत से लोगों को ये लगता है कि अगर आप fresher हैं तो आपको client मिलना बहुत ही मुश्किल काम है और ये बात कुछ हद तक सही भी है क्योंकि अगर आप fresher हैं तो आपको client आसानी से नहीं मिलते हैं और अगर client मिल भी जाते हैं तो उनको convince करना एक बहुती tough काम होता है इसलिए मैं इस वीडियो में आपको 7 ऐसे Fiverr Gigs बताऊं जिनका use करके आप clients ले सकते हैं Fiverr ते इसमें आपको technical skill की बिलकुल भी जबरत नहीं है आपको कोई जबरदस software सीखने की भी जबरत नहीं है अगर आप एक student है, beginner है, housewife है या job करते हैं और आपको side hustle करनी है तो ये perfect video है आपके लिए इस list में जो last वाला gig है वो मेरा personal favorite उसमें आपको zero technical knowledge की requirement है और आपको laptop की requirement नहीं है सिर्फ आपके पास internet connection होने चाहिए, client को वो task करके भेजने के लिए So without further ado, let's get started सबसे पहला जो gig है वो है Canva का flyer बनाना या Canva से brochure बनाना इसमें बहुत लोगों की requirement रहती है Fiverr पे और जाधा competition भी नहीं है तो मैं आपको दिखाता हूँ Fiverr पे कितना कम competition है और आप इसको कैसे कर सकते हैं सबसे पहले हम Fiverr खोल लेंगे और यहां लिखेंगे Canva flyer आप चेक के रिए सिर्फ 964 results हैं मतलब सिर्फ 960 लोग इस service को offer कर रहे हैं मतलब आपके पास as a freelancer इसमें अच्छा खासा चांस है stand out करने का चलिए अब यह देखते हैं कि यह लोग ऐसा क्या design कर रहे हैं जिससे Canva से इनको order आ रहे हैं तो मैं सबसे पहले यह वारा खोल लेता हूँ शीना यह लेविल 2 की designer हैं यह बहुत असानी से आप Canva भी बना सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको step by step वो करके भी दिखाऊंगा तो make sure आप पूरी वीडियो देखें चलिए सबसे पहले आप Canva खोल लेते हूँ और मैं आपको बना के दिखाता हूँ और आपके पास देख लीजे कितने जादा फ्लायर सा रहे हैं इन में से हम कोई एक फ्लायर से लेते हैं for example this one इसके बाद इस पर the requirement of the client आप यहां पे text change कर सकते हैं for example यह editable है यह भी editable है photos भी change कर सकते हैं आप जाएं elements में जाएं यहां पे businessmen लिखें और photos में जाके आप free photo कोई भी choose कर सकते हैं for example मैंने यह वाली लेली इसको यहां पे delete करें और इसको drag and drop करेंगे तो photo आपकी use हो जाएगी तो ऐसे करके आप अपने client को deliver कर सकते हैं यहां से जाएं आप share पे, downloads पे इसको pdf standard या pdf print में डाउनलोड करके client को दे सकते हैं इस freelancer के already five orders in queue हैं इसका मतलब यह होता है कि जो यह काम कर रही हैं उसके बाद इनके पास already five orders pending हैं यह वह काम deliver करेंगे फिर five orders already इनके लिए रखे में हैं कि client ने दे रखा हैं इनको काम आपको पता लग रहा है इसमें कि इतना अच्छा demand है और competition इतना जादा नहीं है इसमें पैसे भी अच्छा कमा सकते हैं अगर आप देखें तो यह एक page flyer के 2200 रुपीज चार्ज कर रही है basic में standard में 8-10 page के flyer में 7900 रुपीज चार्ज कर रही है और premium में तो 13000 रुपे चार्ज कर रही है यह 15 page के ब्रॉशर में तो यह gig आप start कर सकते हो अगर आपको cano आता है अगर नहीं आता है तो थोड़ी बहुत practice करोगे यह gig आप पक्का start कर सकते हो तो next gig की तरफ बढ़ते हैं वो है fav icon fav icon क्या होता है basically जब भी आप कोई website फोलते हैं उसमें छोट असा icon नजर आता है chrome में उसको कहते हैं fav icon तो उसको बनाना कोई rocket science नहीं है बहुत ही छोटे से और easy to make designs होते हैं और इनको आप canva के free account में भी बना सकते हो तो यह बंदा ओल्रेडी 4.9 की रेटिंग पर है और इसके 1000 से जादा रिव्यूस है मतलब इसने कितने fav icons अल्रेडी बनाएवे हैं और इसके पास भर-बर के orders आ रहे हैं तो इसको इसका profile चेक करते हैं मैं दिखाता हो आपको के banana क्या होता exactly तो यह आइकन बनाने होते हैं और इन आइकन को कहते हैं और इसको बनाना बहुत ही simple काम है अब हम चलते हैं के तरफ और मैं आपको अभी हाथो हाथ बना के दिखाऊंगा के यह कैसे बना सकते हैं आप हाथी कम टाइम में फ्री में खोल लेते हैं इसमें हम create a design पे जाएंगे और एक custom design बनाएंगे 1000 x 1000 pixel का अब for example आपके client एक real estate में है उनको अपनी real estate website के लिए एक home से related fav icon चाहिए तो हम वो create करेंगे तो आप जाओ elements में और search करो home home पे एक search करने के बाद आप graphics में जाएंगे आप free का fav icon चूज करो for example यह वाला fav icon मैं चूज कर रहा हूँ इसको आप बड़ा भी कर सकते हैं इसके बाद आप client को at least 2-3 option दो remember अगर आप client को expectation से जादा deliver करते हो client आप से हमेशा होच रहेगा return होकर आपके पास order place करेगा तो इसलिए एक से जादा आपको client को option देने चाहिए तो इस icon को अब हम 2-3 color में convert करेंगे मैं सिखाता हूँ आपको कैसे करेंगे simply आपको इस page को duplicate कर लेना है इस पे click करना है और यहां से आप color change कर सकते हैं for example मैं color ले देता हूँ blue then फिर आपको duplicate करना है और फिर इस पे click करके इसको हम change कर सकते हैं और अब आपके पास 3 type के icons हो गए हैं आप जाएं share पे click करें downloads पे जाएं और ऐसा PNG भी deliver कर सकते हैं but I would suggest आप SVG करें SVG scalable होता है मतलब client जब भी use करेगा उसको जहां भी use करेगा उसका जो pixel है वो खराब नहीं होगा but यह क्योंकि Canva Pro में है तो अगर आप Canva free use कर रहे हैं तो आप PNG या PDF भी दे सकते हैं चल जाएगा अब अपनी next gig के तरफ चलते हैं जो की है बहुत easy to make typography posters इसमें देखें आप result 271 results है मतलब के बहुत कम competition है Fiverr इतनी बड़ी platform है इसमें 1000 लाखो लोग एक एक चीज़ बना रहे होते हैं लेकिन इसमें आप देखो सिर्फ 271 लोग इस काम को कर रहे हैं यह काम बहुत easy है इसको भी मैं आभी आपको हाथ Canva में बनाना सिखाऊंगा तो stay till the end of this video अब आप चेक करो लेवल वन की यह seller है और इनके design हम check करेंगे यह बहुत simple design है बहुत elegant है बहुत simple designs है और इनको हम Canva पे free account में भी बना सकते हैं और आप देखो एक creative poster के यह charge कर रही है 1300 रूपीज और 3 creative poster के obviously 3500 रूपीज और 5 creative poster के यह charge कर रही है 6,000 रूपीज and these are so easy to make so let's get back to the Canva और मैं आपको सिखाता हूँ कैसे बनाते हैं हम इनका यह वाला ही create करेंगे जो love वाला इनों ने बनाया है simply आप जाएं create a design पे click करें और आप custom design ले ले maybe 2500 x 2500 मैंने 2500 इस ले लिया है क्योंकि कभी-कभी लोग इसको प्रिंट कराते है और free text लेंगे हम this one इसको क्लिक करके ungroup कर लेंगे और इस second वाले को हम डिलीट कर देंगे first वाले का हम color change करेंगे color हम रख लेंगे maybe white और लिखेंगे LO इसको copy paste करेंगे ve और दौनों को group कर देंगे इसके बाद हम center align करेंगे और फोड़ा साइज इंक्रीज कर देंगे अब इसके पीछे ही नों एक stroke रखी है brush stroke लोगी हम निकाल के लगा देगे elements पर आप लिखेंगे brush stroke लिखेंगे इसको हम रोली brush stroke लेंगे इसको हम रोटेट कर लेंगे बडा कर देगे और इसको जाके to back कर देंगे brush stroke का color हम change कर सकते हैं यहां जाएंगे हम simply this one or maybe like this color or this color whatever हम इन में से कोई भी color ले लेंगे जो भी आपको सही लगे या जो भी client की requirement हो आप उसके साब से कर सकते हो अब आपका ये poster ready हो गया अब इस poster को जाना है share जाना है और आप इसको pdf print में भेजें क्योंकि जब आप client को deliver करोगे तो वह print कराके में भी अपने room में लगाए drawing room में लगाए whatever लेकिन pdf ए send करने का aim यह होता है कि जो उसके pixel है जो उसकी quality है वो degrade नहीं होती है तो यह हमारा ऐसा gig है कि इसमें आपको कोई technical requirement नहीं है आपको सिर्फ canva free आना चाहिए अब canva भी नहीं आता है तो थोड़े बहुत YouTube tutorial available है आप देखके यह start कर सकते हो next हमारी gig है handwritten logo handwritten logo बहुत की simple short तरीके से बनाया जाते है वो भी canva free account में और इसकी demand बहुत जादा है लेकिन Fiverr पे इसका competition बहुत कम है मैं आपको दिखाओंगा कि कैसे Fiverr पे competition कितना जादा कम है और कैसे आप कहना आता है इसको बना सकते हैं तो चलते हैं screen की तरफ और मैं सर्च करके दिखाता हूं handwritten logo सिफ 1200 लोग इसको offer कर रहे हैं और इसमें अगर आप देखो तो बहुत ही easy to make है for example अगर हम इनका काम देखते हैं तो यह 7000 रुपीज चार्ज कर रही है for a logo color for instagram icons profile pic basically मतलब 2-3 चीज़े extra जोड़के 7000 रुपीज basic चार्ज कर रही है आप अगर सिफ logo दोगे तो आप at least 4000 यह 3000 रुपीज चार्ज कर सकते हो basic plan का अगर premium की बात करें तो premium में 14000 रुपीज चार्ज कर रही है आप आराम से 8-10,000 रुपे चार्ज कर सकते हो क्योंकि foreign clients आपको दे देते हैं पैसे अगर आपका logo बहुत अच्छा हो अब logo कैसे अच्छा बनाना है और कहां से बनाना है वो मैं आपको सिखाऊंगा अभी हम देखते हैं इनका portfolio के इन्होंने क्या काम किया है अगर आप इनका portfolio चेक करो तो basically इन्होंने handwritten logos बनाए हैं यह जादा कुछ नहीं होते handwritten logos यह signature fonts आते हैं अगर हम चेक करें इनका यह वाला लोगो के जूलिएट और के जे करके नौन एक और प्रोफाइल पिक्चर बनाई है तो हम बहुत बना सकते हैं अब मैं आपको कैनवा पर सिखाता हूं कि कैसे आप इसको बना सकते हो सबसे पहले अपना camera खो लिजे create a design पे जाके custom size हमारा अल्री है 2500 x 2500 create new design पे हम क्लिक करेंगे और उसके बाद आप यहां पे text में जाओ सर्च करो signature font इसे बहुत लंबी list आजाएगी fonts की जिसको आप यूज कर सकते हो free में obviously camera pro को upgrade करने की कोई ज़रूरत नहीं है तो हम font लेते हैं यह वाला ठीक है इसको बढ़ा करते हैं और इसमें लिखते हैं Kate और second time copy करते हैं और लिखते हैं Juliet इसको आप बढ़ा करके दे सकते हैं अब जैसे मैंने पहले कहा कि client को expectation से जाधा deliver करो तो client आपके पास रूखेगा भी और आपके बार बार और भी देगा तो इस वाले design को हम duplicate कर लेते हैं और click करने के बाद इसको हम background को change करते हैं इसको black कर लेते हैं dawn of fonts को select करते हैं font को हम white कर लेते हैं अब क्यूंकि यह deliver कर रही है अब करें एक ऐसा profile picture भी तो हम वह भी deliver कर सकते हैं तो आप simply इसको duplicate करो page को elements पे जाके आप search करो circle मैंने अल्यड़ी सर्च किया है shape में circle और मैं इसको बढ़ा कर लेता हूं उसके बाद आप इन ओनो फॉंट का color change कर लो to the black इनको छोटा करो और Kate में से सिर्फ K रखो आप और Juliet में से J और इनको combine कर दीजे इस तरीके से के लगे के यह साथ में बनाए गया है इनको big कर दो फड़ाओ size increase करेंगे और यह आपका एक option ready है अब same process हमको करना है इसको duplicate करो duplicate करने के बाद आप इसको इनका जो shape का color है वो maybe like pink कर दो और यह दौनो colors को हम change कर लेंगे white में तब आपके पास चार option होगे है client आपके यह 4 option देखे obviously आपको 5 star rating तो देगी देगा तब आपको client को deliver कैसे करना है आप share पे जाओ और download पे जाए और उसके बार आप PDF print या SVG या फिर PNG जो option आपको जाधा better लगे या जो option client मांगा हो आप उनको वो चीज़ download करके deliver कर दो next gig है वो इतनी easy to make है और इतनी common है कि आपने वो basically अगर आप student हो तो आपने वो पढ़ा है अगर आप teacher हो तो वो आप हो सकता पढ़ाते वे हो अगर आप beginner हो तो लेकिन US के clients इसको बहुत value देते हैं और इसकी Fiverr services बहुत अच्छे से use करते हैं तो मैं दिखाता हूँ अब आप Fiverr पे कितना competition है और लोग क्या बना के sell कर रहे हैं जो आप भी copy करके बना सकते हो चलिए Fiverr पे मैं यह है जीशान लेवल 2 के designer तो यह क्या बना रहे हैं यह silver में बना रहे हैं 5 worksheet pages of 1300 rupees only 1300 में पांच बना रहे हैं यह 40 worksheet बना रहे हैं 8000 rupees में और premium बना रहे हैं 60 worksheet यह 12000 rupees इसके साथ यह complex book cover भी दे रहे हैं 3D mock-up भी दे रहे हैं आप अगो अगर यह सब नहीं देना है तो आप थोड़ा सा price कम कर लो और यह सब option हटा दो इसके बाद अगर हम इनका देखें काम portfolio अगर हम इनका चेक करें इनका काम तो यह ऐसे ABCD worksheet बना रहे हैं which is not a big deal आप भी बना सकते हैं अगर हम दूसरा कोई चेक करते हैं for example अगर हम इनका चेक करते हैं इनका design तो बहुत जादा easy है बनाने के लिए तो मैं आपको simply दिखाता हूँ के Canva में आप कैसे यह create कर सकते हैं हम Canva की तरफ जाते हैं यहां से आप create a design करो और A4 sheet पे आप क्लिक करो आप यहां पे लिखो math kindergarten worksheet यह 3rd वाल option आप लिख कर लो और आप चेक करो free वाल आप कोई भी pick कर सकते हो मैं देखता हूँ आप यह देखो यह भी कर सकते हो यह अच्छा खासा math का एक पूरा बना बना यह जो आप यूस कर सकते हो इसमें कुछ नहीं करना है चेंजिस करो आप इसमें 2 लिख दो यह 3 लिख दो यह 4 लिख दो कुछ भी चेंज कर सकते हो ग्रे की जगा और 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 अप यह लिख सकते हो के add your colors यह text को अगर चेंज करना है तो worksheet आप लिख सकते हो So the point here is कि यह easy to make है और इसके बाद आप share पर जाओ और download पर जाके आप as a PDF standard या PDF print बेच सकते हो तो देखो आप कितना easy task है और आप असानी से कर सकते हो अपना freelance का career start कर सकते हो शुरुआत में ऐसी gigs के साथ है अब हम चलेंगे next gig की तरफ जो बहुत ही easy है मतलब इतनी मैंने जो चीजे बताई है सबसे जादा easy वह वाली gig है और आपने बहुत बार देखी होगी instagram reels पे देखी होगी youtube shots पे देखी होगी tik-tok तो band इंडिया में लेकिन जहां भी available है वहां पे वह लोग tik-tok पे डालते हैं तो वह है affirmation videos मतलब एक simple text लिखाता है उसके पीछे background में कोई video चलती है that's it अब दिखाता हो मैं उसमें कितना कम competition है ऐसी videos का literally zero competition है मतलब 58 results मतलब लाखों लोगों का ये platform है लाखों लोग इसमें आते हैं अपनी services बेचते हैं लेकिन सिर्फ 58 people ऐसे हैं ये level 2 के seller है मतलब इन्होंने अच्छे खासे पैसे अभी तक Fiverr से earned कर चुके हैं और इनको Fiverr ने अलग से tag भी दिया वा है this service is offered by a pro freelancer मतलब Fiverr इनको promote करी एक badge भी लगाए वा है Fiverr ने और ये क्या बना रहे हैं कितना simple तरीके से बना रहे हैं और क्लाइन को कितना satisfy कर रहे हैं ये मैं आपको इनका portfolio दिखाता हूं आप चेक करों ये वाली वीडियो में चला के दिखाता हूं simply एक text लिखा है उसके पीछे एक background वीडियो है और इनका काम हो गया तो basically 10 affirmation videos के लिए 400 rupees charge करते हैं 100 videos के लिए 1300 rupees charge करते हैं which is not a big deal 100 ऐसी video बनाना is not a big deal अभी मैं आपको हाथ हो आप सिखाता हूं कि कैसे ऐसी video बना सकते हो और इसको replicate करके changes करके 100 तो आप एक घंटे में बना लोगे तो चलिए Canva की तरफ चलते हैं तो Canva में जाना है क्रेटर डिजाइन पर क्लिक करके आप रील लिखो और इंस्टाग्राम करील का option चूज कर लो इसके बाद आप इसमें से भी बनाएवे कोई template उसकर सकते हो अगर आप चाहो तो आप स्क्रैच से भी बना सकते हो तो मैं स्क्रैच साब को बना कर लिखाऊंगा कि कैसे आप इसक्रैच से बना सकते हो सबसे पहले आप जाओ एलिमेंट्स पे महां पर लिखो C वीडियो पर इसमें से फ्री वाला वर्जन आप चूज कर लो इसको आप ड्राइग और फिक्स कर लो अपने आर्ट बोर्ट पे अब आपको जाना है टेक्स पे टेक्स पे जाके आपको एड़ टेक्स बॉक क्लिक करना है अब आपके पास दो ऑप्शन है अगर आपको क्लाइन कोई टेक्स देता है तो वो टेक्स यहां पेस्ट कर देना है कलर चेंज करने हम वाइट कलर रखेंगे और थोड़ा सा और उसके बाद टेक्स्ट आप अपने हिसाब से फॉंट चेंज कर सकते हो पॉपिलर फॉंट है मैं इसमें से यह वाला फॉंट चूज कर लूँगा और आपकी वीडियो रेडी है क्लिक करें डाउनलोड पर जाएं MP4 पर क्लिक करें और डाउनलोड करके क्लाइन को समिट कर दें ऐसी आप सो वीडियो एक घंटे में मना सकते हो इसमें आपको डुपिलिकेट करना है पेज को और चेंज कर दिनी है और उसके पीछे की वीडियो अब आत ये बारी लास्ट दि हैं बोलने की बिजरूरत नहीं अगर आप लिख लेते हैं अच्छी एंग्लिश और आपकी हैं थोड़ी सी सही है तो ये गिग आपके लिए परफेक्ट है आप हाउसवाइफ हो स्टुडेंट हो जॉब करते हो कोई भी हो बेरुजगार हो कोई भी हो आपके लिए ये इस है कि सिर्फ सो लोग उफर कर रहे हैं कोई और उफर ही नहीं कर रहा है मतलब इतना बढ़िया चांस है आपके पास अगर आपकी फाइवर की बना लो तो आप अच्छे रैंग भी कर सकते हो आपके पास order भी आएंगे और आप उसको बहुत असानी से फुल्फिल भी कर स सकते हैं मतलब आपको कोई software ने खरीदना है कोई बढ़िया laptop ने खरीदना है आपको बस handwriting अच्छी करनी है और colorful pens लेने अगर client की requirement है red pen से यूज करना है black pen यूज करना है pink pen यूज करना है तो वो जा कि आपको बजार से खरीदने और आप ऐसे बढ़िया बढ़िया लेटर स तो अगर आपको मैं दिखाओं तो ये बंदा है mohamad always ये क्या कर रहे हैं इनकी 4.4 rating है 5 reviews और ये बंदा handwritten notes देता है ये देखो आप simple notes है कोई बड़ा काम नहीं है 200 words के 800 रुपे ले रहे हैं और 600 words के 1700 रुपे ले रहे हैं मतलब अगर आप school में पढ़ते हो या college में पढ़ skills की भी कोई जादा requirement नहीं है आप canva का free version यूज करके भी इन gigs को बना सकते हो और फाइवर पर डाल सकते हो और आपके भी orders आने शुरू हो जाएंगे